श्री गनेशा या नमाहा, ये राशी फल चंदर राशी पर आधारित है, चंदरमा मन के कारक है, हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते हैं वो चंदरमा की स्थीति ले कर आती है, और इस वजे से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़ादा प्रभाव चंद्रमा इस दिन फोर्थ हाउस में रहेंगे इससे आप इस दिन मानसिक तोर पर काफी डिस्टर्ब रहोगे मानसिक तोर पर डिस्टर्ब रहने के कारण आपके अच्छे भले काम किसी गलट डिसिजन से बिगड सकते है इसलिए इस दिन आपको महत्वपूर्ण निर्णे लेने से बचना चाहिए और कहीं निवेश करना है तो जोखिम नहीं उठानी चाहिए अगर आप निवेश करना ही चाहते हैं आपको जोखिम उठाना जरूरी है तो किसी विश्वासु व्यक्ति से सलाम अशोराद जरूर करें इस समय में सिर में दर्ग शिकायत या फिर कामों मन ना लगने की शिकायद भी रह सकती है इस दिन ग्रहनक्षत्र उतने बुरे भी नहीं है लेकिन मानसी परिशानिया गलतिया करवा सकती है अगर आप साउधानी बरत्ते हुए किसी की राय लेकर महत्वपुर्ण कामों को करते है तो वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेग इन सब चीजों के लिए समय अच्छा है अगर नोक्री पेशा लोगों की बात करे तो नोक्री पेशा लोगों के लिए भी समय अच्छा रहेगा आपके बौस और आपके सहयोगी आपसे खुश रहेंगे आपका सहयोग भी करेंगे लेकिन फिर भी वाद विवाद होने की सं अच्छा ही रहेगा आर्थिक स्थिति के हिसाब से ये दिन आपके लिए अच्छा है आपकी आर्थिक स्थिति इस समय में मजबूत रहेगी इस समय में अगर आप नोकरी ढूंड रहे है तो आपको मन मुताबिक जॉब भी मिल सकती है लेकिन प्रयास करना पड़ेगा इस समय में आपको आपके कर्म के ही फल मिलेंगे बिना कर्म के फल नहीं मिलेगा इस समय में जो लोग अपनी जन्मभूमी से दूर है उन्हें अच्छे लाब मिलेंगे जितना ज्यादा जन्मभूमी से आप दूर रहेंगे उतना ज्यादा अच्छा फल आपको प्राप्त हो सकता है अगर स्टूडन्स की बात करें तो स्टूडन्स आज थोड़े डिस्टरब रह सकते हैं, पढ़ाई में मन ना लगने की शिकायत रह सकती हैं, मन में कई प्रकार के विचार आ सकते हैं, मन भटकने की भी पूरी संभावना रहेगी, इस समय में हलका भोजन करना आप के लिए अ अच्छा ताल मिल रहेगा, घर में खुशनुमा माहोल रहेगा, दिन काप ही अच्छा जाएगा, अगर परसनल लाइप की बात करें, लव लाइप की बात करें, तो लव लाइप के लिए भी दिन बहुत अच्छा रहेगा, अपने पार्टनर को हमेशा खुश रखने की और वो रिष्टे आसानी से टूट भी नहीं सकती और ये चीजे अपने आप होती है आज की दिन आपका स्वास्थ अच्छा रहेगा शारीरिक तोर पर बहुत अच्छा रहेगा लेकिन मानसिक तोर पर कमजोर हो सकता है इस दिन आप छोटी सी बात पर भी भड़क सकते है आज के दिन के लिए सफेद रंका इस्तिमाल करना आपको बहुत अच्छा रहेगा और दो नंबर इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तों इस दिन कुछ उपाय करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा जैसे चंदन या केसर का तिलक अपने माथे पर आप लगा दोस्तों इस राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया ज दोस्तों सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तों व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ ह गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाय घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीज़े हो चारों तरफ एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारतमक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़त पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं अगर आप कही बहार से आते हैं और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते हैं तो ये अशुब होता है क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है इससे उन्नती में बाधा आती है इसलिए आप अपने जूते चपलों को उनकी जगय पर ठीक प्रकार से रखे दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कहीं से भी बाहर से आते हैं कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं कहीं पर भी उतार देते हैं पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है और जूते चपल हमारे जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं दोस्तों ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगए पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस थान पर रखे अगर कोई व् उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी तो दोस्तों इस बात का ध्यान जरूर रखे साथ ही दोस्तों एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चपके उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी एरिया है वो पूरी तरह से साप सुतरा रखे जी हां साप सुतरा रखना है और एक भी बिना काम की चीज हमारे घर के उपर नहीं रखनी है, दोस्तों नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम जितना पास सकते हैं उतना नहीं पास सकेंगे, क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी, इस वज़े से घर के च्छत को पूरी तरे से साप रखें, पूरी तरे से साप सुत्रा रखें, क्लीन रखें साथ ही दोस्तों हम हमेशा देखते हैं, घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है, वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही जिन लोगों को पता नहीं है उनके घर आपको सामान मिलेगा ही लेकिन जिने पता है वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगए साप सुत्री रखते हैं और एक भी चीज व बहाँ पर आपको नहीं मिलेगी क्यूंकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है। साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता ह इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में च्रिड़शेडा हट होती है और चोटी चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करत है उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हां वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का चाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उर्जा बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा सापसुतरा रखे कम से गम एक महिने में अपने घर के हर कोने की सापसपाई जरूर करे दोस्तो मुख्यद्वार भी हमेशा सापसुतरा रखे मुख्यदार, मुख्यद्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्यद्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साफ सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्तोत भी खुलने लगेंगे इसे के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तो वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में है बस वहां तक सिमित है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्थिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उन्हें भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटेन नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथ ही दोस्तो कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर negativity दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवर में उसी तरह के घटनाए घटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करे धन्यवाद